मोदी जी ने कहा था कि अच्छे दिन आएंगे लेकिन अच्छे दिन के चक्कर में युवाओं को ना ही नौकरी मिल रही है और ना ही उनके शादी हो रही है तो उनके लिए भी अब जुगार हो गया है सरकार अब कुमारे युवाओं को पेंशन देने जा रही है हर महीने उन जिसका इंकम दो लाग सी कम होगा उन युवाओं को ये पेंशन देने का काम शुरू किया जा रहा है पूरी ज़ानकारी ये के करके आपको आगर रपॉर्ट में हम देंगे इसके लिए क्या कुछ सिरकार ने शेर्ट रखी है ये भी आपको हम बताएंगे अब नमशकार आप जंता जंक्षिन देख रहे हैं और मैं आपकी साथ वंदना पांडे देखिए लोकसभा और वधानसभा चुनाओ माती पर है और चुनाओं में युवाओं का वोच बैंक बराने की तैयारी अभी से शुरू होने लगी है बिहार में वक्त लगेगा लेकिन हर्याना सरकार ने अभी से ही अपनी कमर कस ली है हर्याना में जोहां बीजेपी ने अपना कबजा जमाया हुआ है वहां इस दबदबे को आगे भी कायम रखने की और मनुहर लाल खटर की सरकार ने युवां को अपने पाले में लेने की तैयारी पूरी कर ली है इसी कड़ी में अभी ये ऐलान हो गया है कि कुमारे युवां को हर महीने पेंशन दिया जाएगा जहाहा हर्याना सरकार ने जिन युवाव की शादी नहीं हुई है और जिनका इंकम जादा नहीं है वैसे युवाव को पेंशन देने का ऐलान किया है और हो सके तो ये आने वाले महीने से ही इसके शिरुवात हो जाएगी आने की आने वाले महीन यानि के अगस्त से ही 40 से 70 साल के और विवाहित युवाओं को ये पेंशन दिया जाएगा जिनकी आमदनी सही नहीं है और अस वज़ा से भी अगर उनकी शादी नहीं हो रही है तो इस सीज को ध्यान भी रखते हुए हर्याना सरकार अब इस कोशिश मे बड़ी बात ये है कि उन युवाओं को मदद मिल जाएगा जिनकी आमदनी जादा नहीं है और ये भी एक कारण बन जाता है जब वो शादी नहीं कर पाती है उनकी शादी नहीं हो पाती है वैसे भी हर्याना में लड़कियों की कमी की वजह से शादी में काफिद दिक्कत हैं लेकिन दूसरी बड़ी दिक्कत तसकारन भी आती है क्योंकि युवाओं को अच्छी नौकरी नहीं मिल पा रही है और सही आमदनी नहीं होने पाने के कारण अन्मैरिड ही वो रह जा रही है तो बैसे युवाओं को ये ध्यान में रखते हुए सरकार नहीं फैस्ता लि है बाद जो भी हो लेकिन इससे सबसे जादा फाइदा कुमारे युवाओं को होने वाला है हलांकि सरकार ने इसके लिए एक शर्त भी रखी है वो यह है कि सियोजना का लाव उन्हीं कुमारे लोगों को मिलेगा जिनकी वाशिक आमदनी एक दसम्रो आठ शुन्य लाख होगी किवल उन्हीं को ये पेंशन दी जाएगी साथी एक उम्र भी निर्धारित कर दी गई है हर्याना के रहने वाले कुमारे लोगों को ये फाइदा होगा जिनकी उम्र 40-60 के बीच में होनी चाहिए सरकार के द्वारा ऐसे युवाओं को पेंशन देकर उनकी हालत सुध हाइडने की कोशिश की जा रही है उनको आर्थिक रूप से सरकार मदद कर रही है और जो जानकारी सामने आई है वो ये है कि अगले महीने से शरुवात हो सकती है जिसकी बाद कुमारों को सरकार हर महीने 2750 रुपे देगी उनकी अकाउंट में ये पैसे जाएंगे मगर आगे चलकर उसे बाकी और राज्य में भी लागो किया जा सकता है वैसे देखनी को मिलता है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा पहले से भी कई ऐसी यूजनाओं को लाया गया है जिससे यूवावर्ग हो या फर बुजर्ग हो हर एक वर्ग की ऊपर खासा ध्य सब्सक्रीशान दिया जाता है इस यूजनाह को लेकर अब तुसर्फ यही फ़र है कि हर्याना में इसक Hey लागो की चानकारी चाहता हमें आगए दो बिहार nelay जरक्रा शरूं फिल्हाल खबर यही है कि हर्याना में राज्ज्व सरकार ने इस नए रंगनीती को अपनाते हुए एक तरफ जहां चुनाओं की तैयारी में जुट चुके हैं तो वही दूसरी तरफ जो युआ हैं जो युआ वर्ग है जुनकी शादी नहीं हुए है उन्हें आर्थी ग्रू चाल और मैं थी आपके साथ वंदना धन्यवाद।